यारों दोस्ती बड़ी हसीन है अल्राइट ओकी बुरु लेट्स नेकर कॉल हुआ हुआ बावेश रेडी हो गया रही मैं तो तयार हो गया यह वता कौन कौन आ रहा है आज दिया इशा निशा पार्त अबेवी है समिक्षा भी आ रही है अरे सुन नाइट अंजल आ रही है भावेश नाइट अंजल बहुत नार आ रहा है तुसे यार इंस्टाग्राम में भी ना उसने ब्लॉक किया हुआ है मैं तो बहुत हट हो गया नाइट अंजल को छोड़ एंजल आ तू आजा तो सुधाण बार आज़ को सुधाग्राम में भी है धुति आप को सुन भी आप अवनिया थे उ्क्याव थाल्या म्ेरग के लिई एस्ट करहें बश्ध है आप तो कभी भी याओ थाएए ताल जाल बाझे वर थाल्बागा अंजला ओड़े में इं। श्वा ने देंश दिय आने जना बारी बारी से आने तो बड़े धोके हैं इतना हमें हाँ भावेश कहां तक पहुंचे भाई नागिन गाना लगा तेरा भाई आ गया हाँ ठीक है तू जल्दिया तू अपयाँ जल्दिया जहां बॉच ओ रहा है तो हम दोनों की बहुत सारी शुक्ष्प धामना है आप सबी के लिए आप सब का फ्यूचर और जो अख्छे नहीं भी आए हैं बीटेस वाले भी उनको यह बहुत बहुत शुक्ष्प धामना हैं यह भावेशना हम्मेशा टाइम लगाता है आने में तब तक हम स्कूल की यादों की तरफ चलते हैं स्कूल यह वो वर्ड है जिसे हम सुनकर बच्पन में डरा करते थे जहां हम पहली बार गए थे अपने घरवालों को छोड़के दोस्ती करना जहां सीखाता हमने एक नया सा रिष्टा जोड़के हर रोज मॉर्निंग में टीचर को गुड मॉर्निंग टीचर का एक लंबा सगीद गा कर सुनाते कभी चौक डस्टर वाला किरकेट तो कभी बुक किरकेट खेलना चौक के छोटे छोटे टुकडे करके एक दूसरे पे फेगना वो वाश्रूम में सबका साथ जाना और आधा क्लास वहीं बिताना वो छोटी छोटी बातों में इस्कुल के बाहर मिल यह कहकर दूसरों को हड़काना वो लाइफ का पहला करश हर वक दबस उसे देखने करश वो दिवाली में क्लास्रूम में बवाल मचाना कोई पानी पीने जाता तो उसे अपनी बोतल भी पकड़ा देते वो अपनी कोड लैंग्विज बना के एक दूसरे को इन इशारों में आंसर बताना बलेजर डाल के सर पे किसी की बे मतलब ही कुटाई हो जाती थी वो सीन भी किसी मुवी से कम नहीं था जब स्कूल में किसी की लड़ाई हो जाती थी सारे दोस्त एक परिवार से हुआ करते थे स्कूल जाने का मतलब दोस्तों से मिलना ही तो था मेरी जिन्दगी साभारी मुझे पोगने लगा के बैठा दिया फलक पे मुझे खाक से उठा के यहरा तेरी आरी को मैंने दो खुदा हाना जड़कन ये कहती है दिल तेरे बिन लड़के न एक तुई यार मेरा मझे को क्या दुनिया से लेना ये दोस्ते थी हम नहीं तोड़ेगे तोड़ेगे तोड़े तोड़े तेरा साथ न छोड़े अपना हम दोस्ते न बेटकी सी बातों पे बेहिसाब हंस्ते थे जिसको आज याद करके हंस्ते थे जिसको आज याद करके हंस्ते को पेड़ेगे जिसते हैं वो स्कूल के दिन ही तो थे वो सुल्जी हुई से जिन्दगी बेफिकरी से जीते थे हम एक बार फिर से उस ग्राउंड में पढ़ती धूप सेकनी है टीचर्स के ताने और डांड भी क्या पता था इन यादों के लिए एक फेंट होगी अपनी डेस्क को किसी और के बैक से साफ करने में जो सुकून मिलता था ना क्लास के टाइम कॉपी पे लिख लिख कर बाते करना कितना फन लगता था यह यादें कोई कम यादें नहीं होती वो खुद में एक सेलिबरेशन है जिस बेंच पे कमपास से अपना नाम लिख कर आये थे वो बेंच वहाँ पे अब पता नहीं होगी भी की नहीं करश से पैन मांगना दिल मांगने के बराबर था तब प्यार भी ना बड़ा मासूम हुआ करता था कुछ अलग बात तो है उस वक्त में कि याद आते ही खुशी मिल जाती है जिन्दगी के सबसे हसीन पलना वो स्कूल में ही मिलते हैं करना बाएं हाथ का खेल हो जाता है पकड़े जाने पर क्या बहाना मानना है वो पहले से ही आता है वो 15 गस के लड़ू वो कागज की जहास वो कंप्यूटर लैब की मुलागाते हैं वो होली को होली से पहले आके खेलना वो फ्रेंशिप डे पर टेका की रोड में जाना दिन महीने साल सब बीट गए समझ ही नहीं आया वो नाम टीजर्स को कभी पता नहीं चलेंगे जो नाम हम उन्हें प्यार से दिया करते थे जिस यूनिफॉर्म की बेस्ती करते थे उस यूनिफॉर्म की आज बहुत याद आती है सामने से जब कोई स्कूल बस गुजर्ती है न तो भी अपनी आखे नम हो जाती है पहले तो बस सेक्शन चेंज हो जाने से हम तड़ब जाया करते थे पता नहीं अब उनसे मुलाकात होगी भी की नहीं अब हम यहाँ नहीं होंगे कभी फैमली थे अब विजिटर्स बनेंगे गुरुफ फोटू वो आखरी थी जिसमें आखरी बार सब साथ दिखे थे कभी किसी को भावी बना के दोस्त को उस नाम से छेड़ना उन चहरों को साथ देखकर वो आखरी बार अपना वक्त निकाला था ना कैरियर की टेंशन बस दोस्ती यारी सची थी अब मैसूस होती है वो सुबह आज की सुबह से कितनी ज्यादे अच्छी थी काम चाती थी बाड़ी जब क्लास की बीच में टीचर बोर्ड पे बुलाती राहत मिलती तब जब पता चलता बोर्ड बस साफ करना है पर इन क्लास मॉनिटर का कसम से अभी भी हिसाब करना है पेन होता था अपने पास में फिर भी उससे मांगते थे वो कहती कल ही तो दिया था दिल के साथ पेन भी बड़ी जल्दी खो जाते थे एक्जाम हॉल में दोस्तों के सहारे जाना कभी आगे वालों से पूछना तो कभी पीछे वालों को दिखाना तब फर्रे ही तो काम आते थे देर रात जग्र जो हम बनाते थे जब एनुल फंक्शन आता था तो पूरा स्कूल जगमगा जाता था हम सब भी सजधाज के जाते थे और कितना मज़े उडाते थे वो एनसेस के दिन बर्फ बढ़ जाना और हमारी दोस्ती और बढ़ जाना वो दिन जन्नत से कम थोड़ी थे वो एक परिवार की फीलिंग वो एक परिवार की तरह साथ रहना लकडी लाना, खाना बनाना, कितना मज़े उडाते वो एनसेस की नाइट लाइफ किसी फॉरन लाइफ से कम थोड़ी थी वो नोटियाल सर की स्माइल, वो प्रीती मैम की पनिश्मेंट, वो बैटमिंटन की लड़ाई, वो गोपाल सर का मोटिवेशन वो रिसेस वाला ग्रूप, कितना कुछ चोड़िया है, जो कभी वापस नहीं आएगा आजकल बातें इंस्टाग्राम, वर्टसेफ, फेजुक में तो हो ही जाती हैं लेकिन वो क्लासरूम की बातें, वो खुशियों भरी मुलाकातें, फिर कभी नहीं हो पाएंगी वो छोटी-छोटी बातों में रूटना, कैसे इतने साल बीट गए, कुछ ही पलों में अब न जाने इतनी बड़ी दुनिया में, कहां खो जाएंगे तुम थे के थे कोई उचने के रन, तुम थे आ कोई कनी मुसकाई थी तुम थे आ सपनों का था जावन, तुम थे के खोशियों की घटा चाई थी तुम थे के था कोई भूल खेला, तुम थे आ मिला था, मुझे नया जा दू पल रुका, खाबो का कारवा, और फिर चल दिये, तुम कहा हम कहा दो पल की थी, दो दिलों की दासता, और फिर चल दिये, तुम कहा हम कहा जिन्दगी लेके आई है, बिते दिनों की के दान जिना है वेकार में मेरे यार मोड़को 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 लेलो पैसा तेले लेलो प्यार मनूदे यार मोड़को सुखाण रचान में दो प्यार को सुखाण तिल दान जो के थे सेंड थॉमस्के ताइम एडिस्टाइम एडिशन तो कि वुआ गृण गृण गृणा की नहीं हैं तो हमेशा याद रहेंगे उनको भुलाया निया सकता हूं बाकी तो मैं स्कूल ऐसी आते थे कि दोस्तों से मिल जाओंगे गेम सीरेड हुआ करता था चार बैडमिंटन लडकियों की भीड और एक बैडमिंटन पे दस लड़किया पागरे बहुत याद आएंगे ये लोग अब आपको परंदर से बाद में समझा देते हैं होता रहता है होता रहता है वो सबको दिखा देते बेटा अब तो गय तुम 11-12 तो मारा ऐसी लोगडाउन में गया बहुत रोर है हम सब कि हमने अपनी स्कूल लाइफ अच्छे से इंजॉए नहीं कर पाए अपने छोटे से एफर्स किये हैं कि आपकी स्कूल मैमरी को रिवाइब करने की क्योंकि जब हम लोग भी स्कूल जाया करते थे तो हम लोग भी मोमेंट्चों थे मिस्किया करते थे तो आई होप यू लाइक इस वीडियो बाबाई हाँ भावेश